अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे एक कप गेहूं के आटे से बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ता। ये नाश्ता काफ़ी ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनता है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हुए बनाना स्टार्ट करते हैं। एक कप गेहूं का आटा लिया है, एक चौथाई टीस्पून नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे, एक अच्छा सा डो बना के तैयार कर लेंगे। डो को ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनाना है, मीडियम डो बना के तैयार कर लेना है। तो इस तरीके से मैंने डो बना लिया है। अब इसे दो से ढाई मिनट के लिए अच्छे से गूंद लेंगे ताकि ये डो अच्छे से ये सॉफ्ट हो जाए और अच्छे से सेट हो जाए। तो मैंने इसे गूंद लिया, इसे रख देते हैं एक साइड पे पाँच मिनट के लिए। अगले प्रोसेस की तरफ चलते हैं। एक मीडियम प्याज बारीक चॉप की हुई, मीडियम टमाटर बारीक चॉप किया हुआ, थोड़ा सा शिमला मिर्च बारीक चॉप की हुई, दो से तीन बारीक चॉप की हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया। हरी मिर्च की क्वांटिटी को कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चौथाई टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून पाव भाजी मसाला, थोड़ा सा ऑरिगेनो। अगर आपके पास पाव भाजी मसाला नहीं है तो आप गरम मसाले का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके अंदर आप और भी सब्जियों को ऐड कर सकती हैं, जैसे पत्ता गोभी, गाजर, गोभी वगैरह ऐड कर सकती हैं। जो भी सब्जियां आप खाना पसंद कर सक करते हैं ऐड कर सकते हैं। इसे रख देते हैं एक साइड पे, चेक करते हैं डो भी अच्छे से सेट हो चुका है। इसकी एक पेड़ा कट कर लेंगे। तो एक बड़ा सा पेड़ा मैंने कट कर लिया है। अब इसकी एक अच्छी सी बड़ी सी रोटी बना के तैयार कर लेंगे। रोटी को ना ही ज़्यादा मोटा बनाना है और ना ही ज़्यादा पतला बनाना है। तो इस तरीके से हम रोटी बना लेते हैं और आपको दिखाते हैं किस तरीके की हमें रोटी चाहिए। तो एक बड़ी सी रोटी बन के तैयार हो चुकी है। तो ये देखें, काफ़ी अच्छी सी रोटी बनी हुई है। इसकी थिकनेस देखें, चपाती की तरह है, जैसे कि हम रोटी बनाते हैं वैसे ही हमने बना के तैयार कर लिया है। अभी जो मैंने वेजेस की मिक्स किया था उसे ऐड करेंगे और अच्छे से फैला देंगे ताकि अच्छे से ये पूरी जगह पे अच्छे से लग जाए और जिससे कि ये फ्लेवर काफ़ी अच्छा आएगा। तो इस तरीके से हम अब एक साइड से आटे को उठाएंगे, यानी रोटी को उठाएंगे और इस तरीके से फ्लैट करते हुए हल्का सा प्रेस करेंगे। ज़्यादा प्रेस नहीं करना है वरना ये नाश्ता देखने में अच्छा नहीं लगेगा। हल्के हाथों से करेंगे जिससे कि नाश्ता देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। जितना देखने में अच्छा लगता है कहीं गुना खाने में ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो दोस्तों, इस गेहूं के आटे से आप ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो बातों ही बातों में इसे मैंने अच्छे से रोल कर लिया और साइड के किनारे खुले हुए हैं तो इसे फिंगर की हेल्प से हम प्रेस कर देंगे ताकि ये आपस में अच्छे से जुड़ जाएँ, खुले नहीं। तो इसी के अच्छे से सेट हो चुके हैं। तो मैंने एक लिया है जाली, ये हर घर में आज जाली अवेलेबल होती है जो कि स्टीम करने के लिए होती है। तो गैस पहले से पानी गर्म होने के लिए रख दिया था, अच्छे से गर्म हो चुका था। अब उसके बाद मैंने जाली को रख दिया है, कवर कर दिया है। दो से ढाई मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों चेक करते हैं, ढाई मिनट हो चुके हैं, ये अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। तो ये देखें हाथों में बिल्कुल भी नहीं लग रहे हैं। इसे रख देते हैं एक साइड पे, ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद मैंने इसे ट्रांसफ़र कर दिया है दूसरे बर्तन पे। तो मैंने इसे चॉपिंग बोर्ड पे किया है। तो ये देखें दोस्तों, अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो हम इसकी ऐसे ही कटिंग कर लेते हैं। तो ये देखें नाश्ता देखने में कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। तो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी है। तो आप बच्चों को लंच बॉक्स में दें, सुबह के नाश्ते पे बनाएं, शाम की छोटी मोटी भूख हो उस पर भी आप बना के इंजॉय कर सकती हैं। बहुत ही ज़बरदस्त सा नाश्ता ये बन के तैयार होता है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ही कम ऑयल में बनता है। without oil भी आप इसे बना सकती हैं। अगर आप चाहें तो ऐसे ही इसे कट करें और सॉस के साथ इंजॉय करें। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ही कम टाइम में बन के तैयार हो जाता है। तो इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए तो चलिए एक और प्रोसेस कर लेते हैं। उसके लिए गैस पे एक पैन रख दिया था। पैन अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर हमने थोड़ा सा ऑयल डालकर ब्रेड से ग्रीस कर लिया है। अगर आप चाहें तो इसे थोड़ा सा और ऑयल डालकर कुक कर सकती हैं, बट मैं थोड़े से ऑयल में इसे बना रही हूँ। अब हम इसे वन बाई वन करके नाश्ते को डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पे अच्छे से दो से ढाई मिनट के लिए एक साइड पे और दो से ढाई मिनट के लिए एक साइड पे कुक कर लेंगे, जिससे कि ये नाश्ता काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो आपको जिस तरीके से नाश्ता खाना ज़्यादा पसंद है उस तरीके से आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो दोस्तों एक बात याद दिला दूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ अब तक पहुँचे सबसे पहले। फैमिली फ्रेंड में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें और लाइक कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने ये नाश्ता बना के तैयार किया है। तो दोनों में से जो भी तरीका आपको बेस्ट लगे उस तरीके से इस नाश्ते को बनाएं और इंजॉय करें। दोनों ही तरीका बहुत ही ज़्यादा आसान है और काफ़ी कम तेल में ये रेसिपी बनके तैयार होती है और काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है। बच्चे बड़े सभी इसे बहुत ही ज़्यादा शौक़ से खाएंगे। तो आप भी बनाएं, इंजॉय करें और एक लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि लाइक he आप लोग की तरफ से हमारे लिए इनाम होता है और हमें बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है। और मैं उन लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जिन लोगों ने अभी तक अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखा है। तो प्लीज़ आप लोग भी ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखें ताकि मैं आप सबके लिए अच्छी से अच्छी वीडियो बना सकूँ और आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ। तो ये देखिए दोस्तों, बहुत ही हेल्दी सा नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। हम इसे कर लेते हैं सर्व। तो आप चाहें इसे ग्रीन चटनी, शेज़वान चटनी या फिर और भी चटनी मेरे चैनल पे अवेलेबल है, उस तरीके से बना के आप इंजॉय कर सकती हैं। तो मैंने इसे टोमेटो सॉस के साथ सर्व किया है। जो भी चटनी आप ज़्यादा खाना पसंद करते हैं, सॉस खाना पसंद करते हैं, उसके साथ इस नाश्ते को सर्व करें और इन्जॉय करें। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मैं मिलूँगी इंशाअल्लाह अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।